तो दस्तो इस वीडियो में बात करने वाला हूं सैमसंग की तरफ से आने वाला एक निव अपकमिंग 5G स्मार्टपॉन सैमसंग गलक्सी A72 के बारे में और ये गलक्सी A71 का एक सक्सेसर होगा दोस्तो इसकी काफी सारी रेंडर इमेजस रिवील हो चुकी हैं और कुछ फीचर्स भी निकलके आ चुकी हैं तो चली दोस्तो बात करते हैं सैमसंग गलक्सी A72 के औलमोस्ट फीचर्स प्रैजिंग और लॉंच डेट के बारे में तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टेड होगी इस्सो एंड तक बने रहे हैं बट आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर दो और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रैस कर लीजे तो चली दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिजाइन और बिल्ड क्वाल्टी से तो इसमें आपको बैक साइड में पॉली कार्बोनेट का डिजाइन मिलेगा ग्लॉसी ग्रेडियन पिंसिंग के साथ आएगा दोस्तो ये देखने में आपको सेम गिलाज जैसा लगेगा बट एक्चुली में ये गिलास नहीं है गलक्सी A71 के जैसा आपको हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ डिजाइन मिलेगा इसके साथ आपको स्क्वार सेप में क्वार्ड कैमरास मिलेंगे और इसके कैमरा मोडिल को थोड़ा सा बढ़ा दिया है गलक्सी A71 के कॉमपेर दोस्तो इसका कैमरा आपको फ्लेक्सिव लेबल का फील होगा और इसका जो प्रैमरी सेंसर मिलेगा वो होगा 64 मेका पिक्सल का जिसमें आपको OIS का फीचर भी मिल सकता है इसके अलावा 12 मेका पिक्सल का वाइडंगर लेंस 5 मेका पिक्सल का डेफ्ट सेंसर और 5 मेका पिक्सल का माइक्रो लेंस मिलेगा दोस्तो कमाल की बात तो यह है कि इसके अंदर आपको 4K 60fps वीडियो रिकॉर्टिंग का फीचर मिलेगा जो की काफी इंटरेस्टिंग बात है और इसकी डिस्पले की बात करती है तो सामने की तरफ आपको 6.7 इंच की Full HD Plus Super AMOLED Plus का डिस्पले मिलेगा सेंटर पंचॉल कट आउट डियाइन के साथ आएगा जिसमें आपको इन किलोज्ट 32 मेका पिक्सल का सेलपी केमरा मिल जाएगा दोस्तो इसमें कहीं पर भी फिजीकली पिंगर्पिंट सेंसर को मेंसन नहीं किया गया है यानि कि इसमें इन डिस्पले पिंगर्पिंट स्केनर का सपोर्ट मिलेगा और इसके प्रोसेसर की बात करती है तो ये Qualcomm Snapdragon 750G Octa-Core 5G चिपसेट के साथ आ सकता है दोस्तो काफी सारे लोग ये बता रहे थे कि ये चिपसेट आपको Galaxy A51 के अंदर मिलेगा बट Samsung ने अभी एक पोस्ट को रिविल किया था जिससे ये पता चलाए कि Samsung Galaxy A51 4G के साथ आएगा तो ये चिपसेट उसमें पोसिबल ही नहीं है या फिर ये Qualcomm Snapdragon 765G के साथ भी आ सकता है दोनों ही चिपसेट 5G connectivity के साथ आती है और 7NM technology पर बेज़ड है और इस स्मार्टपॉन के अंदर आपको operating system मिलेगा out of the box N.11 जो की 1UI 3.0 पर रन करेगा और इसकी बेंटरी के बारी में बात करते हैं तो इसके अंदर आपको 4500MH की बेंटरी मिलेगी और साथ में आपको part charging का support भी मिल जाएगा इसके अलावा 3.5 mm का audio jack, type-c port और nox security का feature भी मिलेगा दोस्तो ये 6GB plus 128GB and 8GB 128GB RAM variant के साथ आएगा और फाइनली इसके 6GB plus 128GB बाले variant की प्राजिंग की बात करते हैं तो इसका बेस बिरेंट आपको एप्रोक्स 35 से 40 से रुपय की प्राजिंग में मिल जाएगा और ये 2021 के पश्ट क्वाटर में इंडियन मार्केट में डेफिनेटली लॉंच होने वाला है तो बस आज के लिए बस इतना ही आयोब की आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक सेर कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे तो मैं मिल दाऊं आपको नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पर वाचिं दिस वीडियो और टेक केर